नमस्कार दोस्तों, मार्केट एट 11 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकेंड हाफ में। अगर हम करंटली निफ्टी बैंक निफ्टी की बात करें तो निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड सत्रह हज़ार सात सौ चौंतीस पे और बैंक निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड बयालीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस पे। अब यहाँ पे हमें समझना है कि मार्केट का क्या इंपॉर्टेंट लेवल है और किस साइड मार्केट मूव कर सकता है। तो उसके लिए देखो सिंपल सी चीज़ है, अगर आप देखोगे थोड़ा सा गौर से कि मार्केट खुलते ही एक कह सकते हैं 25 पॉइंट की रेंज में निफ्टी घूम रहा है और बैंक निफ्टी आपका अगर बात करें तो अराउंड आपका जो रेंज है, आपका जो हाई बना था वो आपका बना था बयालीस हज़ार छः सौ चालीस का और अभी आपका जो लो बना है वो आपका बना है यहाँ पे बयालीस हज़ार चार सौ पचानवे का, यानी बहुत ही नैरो रेंज में घूम रहा है ये। तो क्या है, थोड़ी सी कह सकते हैं अभी भी रेंज बाउंड इस स्थिति यहाँ पे बनी हुई है। बट यहाँ पे अगर हम देखें तो करंटली ऑप्शन चेन डाटा को, तो जैसा कि मैंने आपको बोला हूँ कि ज़्यादातर ऑप्शन राइटर क्या चाहते हैं कि निफ्टी सत्रह हज़ार सात सौ के आसपास घूमे, क्योंकि सत्रह सात सौ का शॉर्ट स्ट्रेडल काफ़ी लोगों ने बे-, बेचा हुआ है, तो वो इसी के आसपास निफ्टी को लाने की कोशिश करते रहते हैं। तो आज के दिन भी अगर सत्रह सात सौ की कॉल पे देखते हैं ओपन इंटरेस्ट, एक बार रिफ्रेश करता हूँ यहाँ पे, तो आप देखोगे करीब 98 लाख का ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड पे और पुट पे स्टिल आपका ऑलमोस्ट एक करोड़ छप्पन लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। सत्रह आठ सौ की कॉल पे एक करोड़ इकतालीस लाख का ओपन इंटरेस्ट है और सत्रह आठ सौ की पुट पे साठ लाख का ओपन इंटरेस्ट। यानी अब मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट लेवल तभी बनेंगे जब निफ्टी या तो सत्रह सात सौ के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करे या फिर सत्रह आठ सौ के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट करे। जब तक इस चैनल के अंदर है तब तक यहाँ पे प्रॉब्लम वाली बात है, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिएगा, ठीक है। अब चार्ट पे चलते हैं तो देखो यहाँ पे क्या है कि आपके लिए ये इम्पोर्टेंट लो है, ठीक है, ये, ये एक इम्पॉर्टेंट लो है जिसके नीचे अगर निफ्टी जाता है तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि थोड़ा सा और करेक्शन यहाँ पे आ सकता है। जब तक इसके नीचे नहीं जाएगा तब तक यहाँ पे हम एक्सपेक्ट करेंगे कि ये दोबारा से बाउंस कर सकता है, ठीक है। आज के दिन के हिसाब से देखा जाए तो अभी यहाँ पे निफ्टी ट्रेड कर रहा है अराउंड सत्रह हज़ार सात सौ बत्तीस पे। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं तो बैंक निफ्टी के लिए इंपॉर्टेंट लेवल क्या है, देखो अब बैंक निफ्टी के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल था ये उसके नीचे ट्रेड कर रहा है। अब जो चीज़ इसके लिए इंपॉर्टेंट है वो है ये, जहाँ से इसने ब्रेकआउट दिया था जो कि है बयालीस हज़ार चार सौ पचहत्तर का लेवल, ठीक है, ये वाला, यहाँ से इसने एक ब्रेकआउट दिया था और ब्रेकआउट दे के ऊपर मूव किया था, तो यहाँ से हो सकता है ये सपोर्ट लेके दोबारा से बाउंस कर सकता है। अगर ये इस लेवल को ब्रेक करता है तो फिर हाँ, हम एक स्टॉप लॉस डाल के शॉर्ट पोजीशन बनाने की कोशिश करेंगे और अराउंड एक्सपेक्ट कर सकते हैं टारगेट अराउंड फोर्टी टू थ्री फिफ्टी तक का। बस इतना ही टारगेट यहाँ पे मिल सकता है, क्योंकि लोअर विक्स पे आपको ज़्यादा बड़ा मोमेंटम मिलता नहीं है तो उसका प्रॉब्लम यहाँ पे रहता है। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन करेंटली देखें तो इंडेक्सेस फ्यूचर्स में देखो कल जो ओवर द नाइट नैस्डैक वगैरह में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली थी, बट आज क्या है नैस्डैक फ्यूचर करीब 160 पॉइंट ऊपर कामकाज कर रहा है और डाउ जोन्स करीब 42 पॉइंट ऊपर कामकाज कर रहा है। अब ये सस्टेन करेंगे नहीं करेंगे ये फ़िलहाल पता नहीं, बट धीरे धीरे ये दिख रही है इनकी सिचुएशन कि ये धीरे धीरे नीचे की तरफ ही आते जा रहे हैं, क्योंकि आप देख रहे हो ये गैप अप खुला, उसके बाद ये धीरे धीरे नीचे की तरफ मूव कर रहे हैं, ठीक है। अगर मेजर इंडेक्सेस में जाते हैं तो यहाँ पे हमें इंडिया विक्स स्टिल आपको सिर्फ दो परसेंट जंप दिख रहा है, अभी भी बारह के नीचे है। तो ये बारह वाला विक्स ना बहुत मुश्किल है इसमें, मतलब मोमेंटम इसमें पकड़ना बहुत मुश्किल होता है, मोमेंटम मिसिंग रहता है, एक रेंज में मार्केट स्टक रहता है, वो ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात है, जिससे कि प्रीमियम टिके होते रहते हैं और प्रॉफिट मिलने के चांसेस थोड़े से घट जाते हैं, ठीक है। तो देखते हैं ये विक्स कब तक ऐसा रहेगा। अगर विक्स थोड़ा जंप करता है, चौदह पंद्रह के आसपास पहुंचता है तो बहुत अच्छी बात है, या मार्केट एक अपनी रेंज से बाहर निकले तब समझ में आता है कि हाँ चलो ठीक है अब अच्छा ट्रेड कर सकते हैं। बट फिलहाल जो मार्केट की कंडीशन है इसमें आप छोटे-छोटे पॉइंट्स के लिए ही काम करिएगा। आपको जो भी ठीक लगता है थोड़ा सा आप ये समझ लीजिएगा कि हाँ कम प्रॉफिट के लिए ही काम करिएगा, एट द मनी के ऑप्शन में ही काम करिएगा, ज़्यादा out of the money option मत लीजिएगा क्योंकि उसमें प्रीमियम टिके रहेगा, ठीक है। कल एक्सपायरी है तो आज देखते हैं कि अगर ये ऊपर की तरफ जाता है तो अगर ये दोबारा से किसी रीज़न से सत्रह हज़ार आठ सौ के करीब आता है तो वहाँ पे एक बार सेल करने का मतलब सीधा सा सिंपल सा सॉल्यूशन है, ऊपर आप सेल कर सकते हो। इस लेवल पे तो सेल का रिकमेंडेशन नहीं है, बट आप ऊपर जाता है तो ज़रूर सेल करके काम कर सकते हो, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।